किमिस्ट्री बुक टू चेप्टर नमबर ट्वेल्व लास्ट टाइम हम लोग उन्ने अल्डी हाइड्स और कीटॉंज का चेप्टर स्टार्ट किया था अल्डी हाइड्स एंड कीटॉंज इसका बेसिक ओवर्वियू मैं आपको पहले दे चुको हूँ आज हम थोड़ा सा र कार्शच्टील में को सब्सक्राइड क्रileans चलने को सब्सक्राइड्स और उतने मिसे सबस्सक्राइज तक पहरा अकी बहां आजई हिसा सबस्क्राइब को हम by definition aldehyde बोलते हैं similarly अगर आपके पास एक कार्बनायल ग्रूप लगावा है ठीक है और इसके दोनों आम्स में आप किसी भी तरफ hydrogen अगर attach ना करो बलके दोनों तरफ आप कार्बन से आगे chain extend करा दो यहां पर आर इसको आप आर प्राइम नाम दे दो तो ऐसे हम कार्बनायल कंपाउंड को ketone बोलते हैं यह इन शॉर्ट आप इन दोनों कह सकते हो कि दोनों basically एक ही चीज़ है सिर्फ कार्बनायल ग्रूप जो है इसक लोकेशन का डिफरेंस है अगर कार्बनायल ग्रूप आपके पास corner या end के उपर लगा हुआ हो तो उसको हम aldehyde बोल देते हैं और अगर यह mid में कहीं पे लगावा हो दरम्यान में दोनों तरफ इसके कार्बन्स हों तो पिर हम इसको ketone बोल देते हैं यहां तक तो पहले बात हो चुकी थी और हमने थोड़ा बहुत इनका structure भी देख लिया वा था आज हम बात करेंगे इनके जो मुक्तलिफ naming टेक्नीक्स हैं aldehyde की tones की सबसे पहले तो इनके हम common names देख लेते हैं दोनों के common names, aldehydes जो हैं इनके जो common names हैं यह इनके corresponding acids से derived होते हैं ठीक है और acids से जिस तरीके से हमने acids को नाम दिया वह होता है इसी तरीके से हम corresponding aldehydes को नाम दे देते हैं for example आपके पास एक acid है formic acid formic acid जिसका formula क्या होता है formic acid formulin यह आपके पास यूँ चीज़ है c h h double bond o ठीक है यह ठीक बनाया है मैंने no यह ठीक नहीं बनाया मैंने acids के अंदर आपको पता है कि c double o h होता है ठीक है और आपको पता है c double o h का structure कैसे होता है c double bond o और फिर एक o h तो carbon के कितने bonds भी बाकी रह गए है एक रह गया ना तो यहां पर अगर आप एक hydrogen लगा दो यह जो आप मैंने बनाया ना यह ठीक structure है य और यह जो right side मेंने बना दिया है यह basically आपके पास formaldehyde for maldehyde आप identify कर सकते हो ना किसके अंदर c o h जो लगा हुआ है एक corner के उपर लगा हुआ है c o h और उसके साथ एक तरफ को h लगा हुआ है ठीक we call it formaldehyde क्योंकि यह formic acid से derive हुआ है formic acid को formic acid ही क्यों कहा जाता है यह भी आप question raise कर सकते हो formic basically जो word है यह formica से निकला है formica जो के Latin language के अंदर आप ant को या आप बोलते हो chunty को ठीक है और सबसे पहले जब यह acid पाया गया था तो यह chunty के अंदर पाया गया था तो इस वजह से इसको formic acid कह दिया गया था और फिर उसी की वजह से फिर इससे corresponding जो aldehy हाइड बनता है उसको हम लोगों ने formaldehyde के दिया इसी तरीके से आपके पास acetic acid है acetic acid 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 का formula CH3COOH ठीक है acids को आप हमेशा COOH से identify करते हो और acetaldehyde again आपके पास क्या चीज होने चाहिए इसके COH attached होगा COOH नहीं होगा इसमें ठीक है COH हो गया और पीछे आपके पास CH3 ही लगा है CH3COOH इसको अगर आप expand करके बनाओ तो यह कुछ हैसे होगा C के साथ 3 hydrogen ठीक है और फिर साथ एक carbon double bonded with oxygen और फिर एक hydrogen तो आप देख सकते हो के COH corner के उपर आ रहा है और हमने कहा था कि जब COH corner के उपर आ रहा हो तो यह एक aldehyde होता है ठीक है तो यहाँ पर identify कर सकते हो कि यह aldehyde है और इसको हम acid aldehyde कहते हैं क्योंकि यह acetic acid से derive हुआ है इसी तरीके से आपके पास मुक्तलिफ मजीद acids हैं जिनके नामों के साथ साथ से आप corresponding aldehyde derive करते हो अब हम देख लेते हैं कि अगर आपके पास यही जैसे हमने उपर बात की कि acetaldehyde आप बना लेते हो CH3 H, H, H और साथ COOH यह आपके पास acetaldehyde है लिट से आपके पास यहाँ पे कार्बन की एक location के उपर यहाँ से आप H हटा दो और यहाँ पे आपकोई और चीज लगा दो फर एक्जेंपल आप यहाँ पे लगा दो CL ठीक है तो अब आप इसको कैसे नाम दोगे अगर आप common नाम इसको दे रहे हो तो आप इसको कैसे दोगे तो इसके लिए आपको फिर location identify करनी पड़ती थी थी ना अगर आप इसको कोई carbon one two इस तरीके से नाम देते थे लेकिन वो ठीक है alpha carbon ठीक है और अगर इससे आगे भी यह chain extend हो रही होती तो फिर यह beta gamma and then delta यह इसकी पूरा sequence follow करते हो for example आपके पास carbon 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 और यहां पे c double o h लगाव है आपके पास c double bond o h लगाव है तो आप फिर इसको alpha carbon बोलोगे इसको आप beta carbon बोलोगे इसको आप gamma carbon बोलोगे और इसको आप delta carbon बोलोगे ठीक है और यह जो again system है यह तमाम के तमाम जो आपके पास aldehydes है उनको नाम देने क के लिए काफी नहीं है इसलिए हम लोग ने आयू पीस सिस्टम जो है वो बना हुए तो हम एक एग्जेंपल देख लेते हैं आपके पास यहां पे एक बी आर ग्रूप लगा है तो अब इसको आप कैसे नाम दोगे सबसे पहले तो आप यह देखोगे कि इसमें कितने आपके आपास कार्बन एक्टम्स हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ठीक है तो 7 के साथ हेक्जेंट नाम होता है न अगर यह सिंपली एकलकेन होता तो आप इसको हेक्जेंट कहते हैं यह बेसिकली एक हेक्जेंलडि हाइड है हेक्जेंलडि हाइड हैं अच्छेंट साथ इसमें गैमा लोकेशन क जो पर एक bromo group लिगागा तो आप इसको बोलोगे gamma bromo hexan aldehyde ठीक है यह इसका common name हो गया इसके बाद हम बात कर लेते हैं ketones की ketones के भी common names होते हैं जिसरा aldehyde के common names है ketones में आप कैसे नाम देते हो कि for example आपके पास c double bond o and साथ आपके यहां पर एक chain लगी वी है इसको आप chain 1 कहलो r1 और यहां पर एक और chain लगी वी है r2 तो आप सबसे पहले इस chain का नाम देते हो फिर इस chain का नाम देते हो और आगे ketones लिग देते हो ठीक है बहुत है simple सा यह तरीका है for example आपके पास c double bond o यहां पर आपके पास एक तीन carbons की chain extend हो रही है तीन carbons की और right side पे दो carbons की chain extend हो रही है ठीक है और यह आपके पास right side पे कौन सी chain है ethyl chain लगी गी है यह ethyl chain so you would call it propyl ethyl ketone ठीक है propyl ethyl ketone यह आप इसको alphabetically लिखोगे ठीक है यह पहले आता है तो आप इसको ethyl propyl ketone बोलोगे ठीक है यह यह यू आएगा और यह बाद में आएगा इसी तरीके से कोई भी आपके पास दो chains extend हो रही हो तो आप इस तरीके से नाम दे सकते हो एक इसमें confusion यह हो सकती है कि अगर आपके पास कोई एक isomer की form में हो for example यू करके और right side पे यह ही दो carbon लगे हो है तो आप आप कोगे कि यह जो इस side पे लगाव है यह आपके पास अभी भी propyl ही है बट यह isopropyl है अब आप इसको अगर नाम देना चाहते हो तो पहले तो आप एक side पे चूके ethyl लगाव है तो आप यह लिखोगे ethyl isopropyl ketone ठीक है end पे आप ketone लिख दोगे तो यह इसका general तरीका है नाम देने का ketones का again ketones के अंदर जिसरा हमने का था कि अल्डी हाइड में भी आपको अगर group लगाव हो तो उसको identify करना पड़ता है इसमें भी आप बिल्कुल जो adjacent carbon है ना यह वाला तो आपका carbon है ना कार्बोनाइल वाला carbon इसके बिल्कुल साथ वाले carbon को आप alpha carbon बोलते हो ठीक है तो इसी तरह उस साइट पे भी आपके पास एक alpha carbon है ठीक है और आपके पास अगर कोई extra group वगरा attached हो तो उसको फिर आप identify कर सकते हो इस तरीके से अब हम इन दोनों के IUPAC nomenclatures देख लेते हैं IUPAC nomenclatures IUPAC standards का आपको पता है कि आप इसमें हमेशा simple again change से हर चीज को लेके चलते हो तो सबसे पहले तो आप यह देखते हो कि कोई भी aldehyde है पांच carbon slate से हम attach कर देते हैं और यहां पे पांच में के साथ आप chain को close कर दो तो इसको अगर आपने नाम देना है तो इसको किस तरीके से नाम दिया जाएगा तो हम सबसे पहला जो rule है first rule वो तो यह है कि आप identify the corresponding alkane ठीक है या आप यूं कह सकते हो कि अगर यह C double bond O group exist ना करता यहां पे भी एक hydrogen ही attached होता तो basically तो यह एक alkane ही है ना एक alkane ही है जिसमें एक hydrogen की जगह पर आपने C double bond O attach किया हुए दो hydrogen's remove करके carbon से तो सबसे पहले तो आप वो alkane identify करते हो ठीक है second step आपके पास यह होता है फिर कि आप उस alkane के और यह जो AL है यह आपने सब के साथ लगाना है यह AL aldehyde से निकला है और यह आप हर aldehyde को identify करने के लिए use करते हो for example यह जो यहां पर मैंने भी बनाया है यह क्या चीज है one two three four five carbons के साथ five carbons के साथ corresponding alkane कौन सा होता है five carbons के साथ आपके पास होता है pentane तो आप क्या करोगे pentanel इसको नाम दे दोगे ठीक है pentanel यह तो आपके पास second step हो गया third step आपके पास यह होता है क्या आप इसकी numbering करते हो ठीक है number the chain yeah in fact you'd call it number the longest chain अचा इसमें भी यह scene हो सकता है क्या आपके पास chains एक से जादा हो for example one two three four five six and then seven and eight and यहां पे में एक c double bond o and sorry chain मैंने दर्मियान में भी खतम कर दी है हम ऐसा करते हैं कि यहां पे एक आगे चलने देते हैं carbon और यहां पे c double bond o and h ठीक है अब यह aldehyde है यह नहीं definitely यह aldehyde है और इस aldehyde के अंदर अगर आप देखो यह corner के ओपर c o h लगाव है क्योंकि अब इसमें तीन corners बन रहे हैं एक यह एक यह और एक यह बाकी सारी जो मैंने h attach नहीं किये वो understood है तो अब आप मुझे बता हो इसमें सबसे लंबी chain कौन सी सबसे लंबी जो chain मुझे नजर आ रही है वो तो यह वली आ रही है यह वली है ना तो क्या आप इसको इस चेन से नाम देना शुरू करोगे इसमें 12345678 क्या आप इसको इस एट वली chain से नाम देना शुरू करोगे नो इसके लिए जो यह मैंने first आपको का है ना identify the corresponding alkane इसके पर तो sense ही नहीं बनती ना कर्बुनायल ग्रूप के साथ सबसे लंबी chain आप लोगे ठीक है तो वो इस केस में कौन सी chain बन रही है वो आपके पास यह वली chain बन रही है जो मैं red dot से अभी identify कर रहा हूं although इसके अंदर 8 नहीं है साथ carbon atoms हैं तो आप इस वली chain को consider करोगे और यह यह वली chain आपके पास seven carbon के साथ heptane है तो आप क्या करोगे कि इसको heptanel bold होगे अब देखो आप heptanel के ऊपर आपके पास एक यह वाला group भी लगा हूँ है substitute be attached और यह कौन से carbon के ऊपर attached है अब इस carbon के लिए आपको numbering करनी पड़ती है तो number the longest chain वही वाली longest chain जो उपर आपने identify की ती इसको numbering आपने इस तरीके से start करनी है कि जो जिस carbon के ऊपर seedable bond हो यह जो carbonyle वाला carbon है इना इसको आपने हमेशा one number देना है ठीक है इस side से आपने start कर numbering और यह हमेशा end पर होता है तो यह हमेशा end से numbering start होगी so this would be one two three four five six and seven ठीक है यह आपने numbering कर दी सारों की अब आप देखो कि ग्रुप जो आपके पास carbon number two है इसके उपर आपके पास ethyl group लगावा है दो carbon के साथ ठीक है अब आप इसको number कैसे इसको नाम कैसे दोगे जिस और आगे आप heptanel लेख दोगे two ethyl heptanel यह इसका IOPSC nomenclature है अब यह हमें core example देख लेते हैं for example carbon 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 ठीक है and then carbon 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 और यहां पे आप carbon और यहां पे भी carbon carbon और यहां पे c double bond o के साथ आप ऐच कर Do एक है कि इसको अगर आपको नाम देना पढ़ जाए तो इसको कैसे नाम दो 720 और यहां पर भी ठोड़ा सा वोड़ा सा और भी हम काम कर देते हैं कुछ हम ऐसा कर देते हैं कि हा अपे हम लगा देते हैं सी एल ठीक है और यहां पर हम लगा देते हैं बी आर और अब हम इसको नाम देते हैं सो फर्स्ट फॉल जो सबसे पहला स्टेप में ने बताया था कि आप लॉंग इस चेंग जो वैसे मुझे देख के नजर आ रही है वो है यह वाली यूं करके जो बन रही है और इसमें 12345678 अगेन 8 कार्बन्स हो गया ठीक है बट इस चेंग के अंदर आप देख सकते हो कि आप पस एप पास वह नहीं आ रहा क्या नहीं आ रहा रा क्या आपके पास C O H लो एच यह सी ँख नहीं आ रहा आपके पास तो आपको कुई और चेंड होनी है तो सबसे लंबी चेंड जिसमें आपके पास सी ओ एच क्रोप अटेश्ट है वो बनती है ये वली तीक है और इस क्रेम में अब इस वले चेंड के अंदर आप देख सकते हो कि आपके पास साथ कार्बन एटम्स हैं यानि ये आपके पास इसको मैंने वन किसको दिया जो सबसे कॉर्णर के ऊपर कार्बोनाइल ग्रूप बला कार्बन एटम्स है ठीक है 3 4 5 6 & 7 यह अपने नम्बरिंग कर दी सबकी अब आप देखो कौन-कौन सी लोकेशन पर क्या-क्या अटेच हुआ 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 है सबसे पहले जो ये एक चीज यह सबकी हुआ है यwriter 2'Tin इसके लवा क्या-क्या चीज इंटह एक त्रम्सिटीश टेच लूर्टी डेशिटथ है टिक है इसके लावा क्या-क्या-क्या चीज़ें अटेचे धेच्ट है अटries गफटेच्ट पी िन इसका लुरा ग्रोकीशन 5 इसके अलावा एक लोकेशन 7 ब्रोमो एट 7 और एट लोकेशन 3 आप देख सकते हो कि आपके पास एक यह एक पूरी चीज अटेश्ट है जो कि क्या चीज है ब्यूटेन है चार कार्बो ब्यूटाइल ग्रूप है लेकिन यह आइसो महर है ब्यूटाइल का मतलब एक एन ब्यूटाइल नहीं है बलके आइसो ब्यूटाइल है तो आइसो ब्यूटाइल आपके पास लोकेशन 3 के उपर अटेश्ट है ठीक है अब हम लोगों ने इस पूरे कंपाउंड को नाम देना है तो सबसे पहले तो हम क्या लिखेंगे यह आपके पास फंक्शनल ग्रूप से हैं सबको आप नंबर देना शुरू करोगे जिसरा आपने पहले सीख चुके हो क्या आप अल्फबेटिकली स्टार्ट करते हो ठीक है तो सबसे पहले आप लिखोगे ब्रोमो ग्रूप का मेंचिन करोगे आप लिखोगे सेवेन सेवेन ब्रोमो ठीक है सेवेन ब्रोमो के बाद फिर आप क्या लिखोगे बी के ब Chloro ठीक है, उसके बाद पिर आप E आते है उसके बाद फिर आप 4 लोकेशिन पे एथाइल लगा हुए, 4 एथाइल ठीक है, उसके बाद 3 के उपर आईथाइव लगा है 3 ऑइसो ब्यूटाइल and then finally आप इस compound का नाम का नाम लिखोगे जो किया है? है है एक टेन और आगे ए को अपने हटा के एल हेटनल लगाने आगे ठीक है तो यह आपका कमपाउंड का पूरा जो नाम है टेनल ठीक है यह आपका पूरा नाम हो गया 7 ब्रोमफाइब क्लोरोफोर एथाइल 3 आईसो ब्यूताइल हेटनल ठीक हो गया अब हम देख लेते हैं कि अगर आपने की टोन्स का नॉमनक्लेचर अगर आयूपी एसे के पॉइंट ऊफ्यू से की टोन्स को कैसे नाम देना है आपने सबसे पहले जो बेसिक चीज़ है वो की सबसे पहले तो आपने इडेंटिफाइब करना है कि कोन सा कर्रिस्पॉंडिंग अलकेन है इसके एक तरफ मैथाइल और एक तरफ एथाइल लगावे कार्बोनाइल के दोनों तरफ तो सबसे पहले तो आप देखो टोटल नंबर ओफ काबन एटम्स कितने चार है ना तो यह आपके पास बैसिकली एक ब्यूटेन था तो आपने क्या करना है कि end से e हटा देना जिसरो उसमें आपने e लगाया था ना इसमें आपने o n e लगा देना है ठीक है यह आपके पास क्या चीज़ है बैसिकली ब्यूटे नोन ब्यूटे नोन ठीक है और फिर आप क्या करोगे क पिर आप इसमें जिस location के ऊपर C double point O लगावा है ना वो location identify करोगे और location आप कैसे identify करोगे location आप numbering करके identify करोगे और इसको आप क्या number दोगे इस वाली carbon atom को वान टू ठीक है इसमें आपने numbering इस तरीके से करनी है जिसरा आप वैसे आपने ख्याल किस चीज का रखना है कि जो आपके पास कार्बोनायल ग्रूप है आपने वो जिस साइड से करीब पढ़ रहा है ना उस साइड से आपने numbering स्टार्ट करने हैं यहाँ पर हम लेफ्ट साइड पे एक और एक्जेंपल देख लेते हैं सब्सक्राक looking at c c मैं यहां पर बीच में यहां पर लगा देता हूं क्या यहां परम लगादेता हूं डी आर आप अब देखो कि जो बी आर ग्रूप है वो है राइट साइड से करीब पढ़ रहा है और इपल पर आप जो है वो लेफ्त साइड से करीब पढ़ पढ़ रहा हूँ तो आप इसको बोलो के वान टू थ्री फॉर फाइप और सिक्स यह आप इसकी नंबरिंग करो गया नंबरिंग कर लिए इसके बाद आप देखोगे कि कर्बोनाइल है वह कौन सी लोकेशन पर लगा है और दूसरा यह एक्जेन है ना तो सबसे पहले तो आप है लिखो न और यह टाके ओन लगा दो तो हैक्जनोन हो जाए गई है ठीक है की टोन की वज़ए से ओन एन ए ओन लगाते हैं मैंट पर हैक्जनोन हो गया और फिर आप इसमें बताओगे किस लोकेशन के उपर आपका जो कर्बनाइल गोप लगा है चुक्के वह थर्ड लोकेशन पर लिखा लगा है तो हम इसको बॉलेंगे थ्री हेक्जनोन ठीक है जैसे हम यहाँ पर पीछे आपके पास सेकेंड लोकेशन पर लगा था तो पीछे हम इसको ब पता होगे ठीक है इससे पीछे क्या लिखोगे फॉर ब्रोमो थ्री हेक्जनोन ठीक है यह इस कंपाउंड का पूरा नाम है इसी तरीके से आप खुद भी परिसनली प्रैक्टिस कर सकते हो मुख्तलिफ की टॉन्स को नाम देने की इसे नेक्स लेक्ट्चर के अंदर हम बात एल्डी हाइट चामिल है जो दो बेसिक एल्डी हाइट है आपके पास हम इनकी लेबरेटरी और इंडस्ट्रियल प्रेपरेशन देखेंगे